तो गाइज आज के इस वीडियो में बात करने वाला है कि अगर आपने तत्काल में वेटिंग टिकट को बुक कर लिया है तो अब आपको क्या करना चाहिए। अगर आपका टिकट वेटिंग में अगर 10, 12 या फिर 1-2 वेटिंग लिस्ट दिखा रहा है तो आपका टिकट जो है वो कंफर्म होगा या फिर नहीं होगा, और क्या इसके रूल्स है टिकट कंफर्म होने के। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पर चलकर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आपने तत्काल में वेटिंग टिकट को बुक कर लिया है और आपका वेटिंग टिकट ज़्यादा है तो आपको भी पता होगा कि तत्काल वेटिंग सबसे लास्ट में कंफर्म होती है और उसकी कंफर्मेशन चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि सबसे पहले G N W L, R L W L ये सब कंफर्म होता है, उसके बाद ही तत्काल वेटिंग कंफर्म होती है। अब हम बात करते हैं कि तत्काल वेटिंग को कैसे कंफर्म किया जाता है, इसके क्या रूल्स है। तो सबसे पहले तो ये कंडीशन होता है कि अगर तत्काल टिकट कोई बुक करता है और अगर उसको कैंसिल करता है तो आपका जो तत्काल वेटिंग है वो कंफर्म हो जाता है। लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि तत्काल में जो लोग भी टिकट को बुक करते हैं वो इमरजेंसी के लिए ही बुक करते हैं और वो कैंसिल नहीं करते हैं, क्योंकि तत्काल वेटिंग को कैंसिल करने के बाद एक रुपये भी रिफंड नहीं मिलता है, तो कोई भी उसको कैंसिल नहीं करेगा। दूसरा कंडीशन ये होता है कि अगर आपका जो तत्काल में वेटिंग जो है वो 1 2 3 है तो उसके चांस होने के थोड़ा सा कंफर्मेशन होता है, क्योंकि इसलिए होता है कि उसमें जो कोटा होता है, आपको पता होगा कि रेलवे में बहुत सारे कोटे होते हैं, जैसे लेडीज़ कोटा होता है, सीनियर सिटीजन कोटा होता है। अगर इसमें कोई सीट्स अगर खाली रह जाती है तो उसके जगह पर आपका जो तत्काल का वेटिंग होता है वो कन्फर्म कर दिया जाता है। तो इस कंडीशन में अगर आपके पास 1 2 तत्काल की वेटिंग है तो आप इंतजार कर सकते हैं, आपकी जो टिकट है वो कंफर्म हो सकती है। अगर ज़्यादा वेटिंग है, अगर 10 12 या फिर 15 20 वेटिंग है तो वहाँ पे बहुत कम चांस होता है कि आपकी तत्काल की जो वेटिंग है वो कंफर्म होगी। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि तत्काल वेटिंग कितने नंबर तक कंफर्म हो जाती है और आपको क्या करना चाहिए, आपको इंतजार करना चाहिए या फिर उसको कैंसिल कर देना चाहिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।